अगर इस्त्रिया करती है ये साथ गलती तो निश्चित तौर पर अपने पती को बरबाद कर देती है। जी हाँ दोस्तों अगर कोई भी पत्ने ये साथ गलती है तो उसके पती बरबाद हो जाता है और साथ ही साथ वह घर भी बरबाद हो जाता है। तो चलिए आपको बताते हैं इस्त्रियों का वह कौन कौन सी गलती है जिसे उन्हें नहीं करना चाहिए और सच्चेत हो जाना चाहिए नमबर वन इस्त्रि को प्रती दिन सुबह उठकर साप सफाई कर लेनी चाहिए क्योंकि साप सुथरा अस्थान पर मा लक्षमी का निवास होता है यदि कोई महिला साप सफाई नहीं करती है तो उस घड़ में गंदगी जमा होने लगती है और बिमार्यों का खत्रा भी अधिक होने लगता है इसलिए हर इस्त्री को साप सफाई का विसेश ध्यान रखना चाहिए नमबर दो इस्त्री को कभी भी अन का अपमान नहीं करना चाहिए क्योंकि विधाता ने किसी को भी उनका अपमान करने का हक नहीं दिया है अगर किसी की पत्नी अन का अपमान करती है या पलेट में अधिक भोजन डाल कर आधा खा कर छोड़ देती है तो यह अन का अपमान है एसा किसी भी इस्त्री या पूरुस को नहीं करना चाहिए नमबर तीन किसी भी इस्त्री को ब्रह्म मोहूर्त में खरे होकर सभी काम निप्टा लेने चाहिए यदि कोई इस्त्री शुबह के शमय अधिक देर तक सोती है तो उसके पत्ती को अनेक कार्जों में असफलता मिलती है और कार्ज देरी से होती है इसलिए सुबह के शमय हर इस पतनी का रोज रोज नहीं नहाना दोस्तो जो भी पतनी या महिला रोज रोज नहीं नहाती है या अपने आपको शाफ नहीं रखती है वो महिला नेगेटिव एनरजी से भड़ी होती है और उसके इर्दगीर्द नेगेटिव उर्जाओं का भी अभाश होने लगता है इसे में पती आलसी हो जाता है और उसे काम में या किसी भी चीज में मन नहीं लगता नमबर च्छाँ खाने में भेद भाव करना जो कोई भी महिला अपने पती को खुसी मन से या दिल से खाना नहीं खिलाती उसके पती की बरवादी वहीं से सुरू हो जाती है नमबर साथ सुबह देर से उठना कोई भी पत्ने अगर सुबह सुरूयदे के बाद भी बिश्तर पर सूती रहती है तो वहां काफी मत्रा में नकारात्मक उर्जा पैदा होती है एसा कहा जाता है कि देर से उठने वाली महिलाओं के पती को हमेशा दुरूभाग्य का सामना करना पड़ता है इस उर्जा का असर सिधे पती के भाग्य पर पड़ता है और पूरा दीन बेकार जाता है इसलिए पत्नी को हमेशा सुरज निकलने से पहले ही उठ जाना चाहिए तो दोस्तो आप लोग को यह जनकारी कैसी लगी कमेंट बक्स में जरूर बताएं और खास करके महिलाओं से अनुरोध है अगर वह इस वीडियो को देख रही है तो इन सब बातों पर जरूर ध्यान दे और पुरुष देख रहे हैं तो अपनी पत्नी को इन बातों से जरूर आउगत कड़ाएं तो आप लोग को यह जनकारी कैसी लगी है कमेंट बक्स में जरूर बता है